अब आपने एक step number 3 पे है, step number 3 में आपके पास क्या होता है, यह वाली चीज बेसिकली del less होती है, यह आप इसे ds कहते हो, आपने x और y के respect से वहाँ derivative लेना होता है, यहाँ dx dy लिखते थे, वहाँ पे x y variable होते थे तो उसके respect से काम करते थे, यहाँ पे जो आपका function है, देखें partial s over partial r, यहनि पहले r के respect से partial derivative into dr, h के respect से partial derivative into dh, अब आप देखें, वहाँ पे भी यही काम करने के बाद आप उसका first term के respect से derivative निकालते थे, second के respect से derivative निकालते थे, और in terms की value निकालते थे, यहाँ पे भी हम यही काम करेंगे, आपको given function दिया होगा, s equals to pi r r square plus h की power 1 by 2, आप उसका पहले partial derivative with respect to r लोगे, फिर partial derivative with respect to h लोगे, आपने जब partial derivative with respect to r लोगे, आपने जब partial derivative with respect to r लेना है, तो h आपके पास constant के तोरपे treat करेगा, यह constant है, यह as it is, अद देखी हैं, दो functions की product हो रही है, तो product true लगागा, क्योंकि यहाँ पे भी r आ रहा है, यहाँ भी r आ रह respect से r square का derivative to r आ जब और इसका derivative 0 होगा, इसको धोरा simple करके लिख लोगे और आप partial derivative with respect to r उसको आप sr की form में भी लिख सकते हो, similarly आप h की respect से इसका partial derivative calculate कर लोगे, अब h की respect से पाई भी constant है, r भी constant है, सिरफ इस वाली डम का derivative लेना होगा, पावर नीचे पावर में से एकम पा constant है तो इसका derivative 0 और h square का derivative 2h आ जाएगा, cancellation करने के बाद आप इसको भी simplify form में लिख लोगे, अब आपने इसकी value find out कर लिए, इस derivative की value find out कर लिए, अब आपको dr और dh की value चाहिए, जिस तरह हम previous questions में कल कर रहे थे, अब देखें, आपको उनोंने कहा है कि जो r है वो calculate कर रहे ह आप लोग 6 और उसके अंदर accuracy कितनी आ रही है, 1% आ रही है, जब भी कभी आपको accuracy की बात कहीं जाए और उसकी exact value बताया है, आपके इंजीन function आ जाता है, तो अब देखें, यहाँ पर accuracy की value बताया है, r की value बताया है, कितने percent accuracy थी 1% थी, आप 6 को 1% से multiply करो, वो 6% में change हो ज जाएगा 0.06, इसी तरह आपको DH की यहाँ डेल एच की value चाहिए, उसके लिए भी आपको नहीं question में कहा वा था, कि यह आपके पास 8 इसकी value है, और इसके अंदर accuracy यह 0.25 है, तो आप 8 को 0.25% से multiply करोगे, और DH की value